प्रधानमंत्री जी की सोच बहुत अच्छी है कि हम विश्व की बहुत बड़ी अर्थव्यवस्था बने, पाँच ट्रिलियन की इकोनॉमी बने, लेकिन उसके लिए जीडीपी ग्रोथ आपकी आठ परसेंट नौ परसेंट होनी चाहिए, आपकी एक्सपोर्ट की जो ग्रोथ है वो बारह तेरह चौदह परसेंट होनी चाहिए, उसके मुकाबले कहाँ ग्रोथ है? तो ऐसी sluggish economy से हमको एक vibrant economy की आवश्यकता है। और जब vibrant economy होगी तो चाहे वो डायरेक्ट टैक्सेस हों चाहे इनडायरेक्ट टैक्सेस हों, दोनों के अंदर सरकार के पास इजाफा होएगा और देश भी तेज़ी से आगे प्रगति कर सकेगा।
नमस्कार, CityLIVE बिजनेस डायलॉग में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं सीए अभिषेक शर्मा आपके साथ हूं, आपके बीच हूं। आज हम लोग लेकर आए हैं MSME डायलॉग। जी हाँ, micro small and medium enterprises से रिलेटेड क्या योगदान है इंडिया की डेवलपमेंट में, इकोनॉमी में, rajasthan में बात करें, एक्सपोर्ट्स में बात करें, तो आज हम डिस्कस करेंगे। हमारे साथ डिस्कस करने के लिए हैं Federation of Rajasthan एक्सपोर्टर के अध्यक्ष और आरटीडीसी के एक्स चेयरमैन, जाने माने इंडस्ट्रियलिस्ट Rajiv Arora जी। राजीव सर, आपका स्वागत है CityLIVE बिजनेस डायलॉग में।
धन्यवाद, नमस्कार।
आज का सर जो हमारा एपिसोड है, इस पे हम लोग स्पेशल, अ, MSME एपिसोड पे लेकर आ रहे हैं सर इसको, और डिस्कस करना चाहेंगे कि MSME का क्या कंट्रीब्यूशन है इकोनॉमी में। पहला क्वेश्चन सर मैं आपसे एक लेना चाहूँगा कि, अ, बात करते हैं MSME की, चाहे स्टेट goverment करें चाहे सेंट्रल goverment करें, तो क्या लगता है आपको कि अगर इंडिया की इकोनॉमी को हम लोग लेकर चलें तो इंडिया की इकोनॉमी में क्या MSME का एक बड़ा कंट्रीब्यूशन है?
अ, निश्चित रूप से मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा जो रोज़गार है पूरे देश में या तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में है या MSME में है। बड़ी इंडस्ट्री के अंदर हो सकता है कि उनका टर्नओवर रेवेन्यू बहुत ज़्यादा हो, जीडीपी में भी उनका शेयर शायद ज़्यादा हो सकता है, लेकिन अगर हम रोज़गार की बात करें तो MSME सबसे ज़्यादा नौजवानों को रोज़गार देता है और इस देश में बेरोज़गारी बड़ी समस्या है। तो जो भी इंडस्ट्री का भाग अनएम्प्लॉयमेंट को दूर कर सके, अपनी भूमिका निर्यात में बना सके, अपनी भूमिका जीडीपी बना सके, उसकी तरफ सरकार का विशेष ध्यान होना चाहिए, क्योंकि हमारे देश की अलग-अलग समस्याएँ हैं और एक विकासशील देश बहुत लंबे समय तक रहा है। जैसा इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन अमेरिका में या यूरोप में या चाइना में हुआ, वैसा हमारे यहाँ उस तेज़ी से नहीं हुआ, उतना बड़ा नहीं हुआ। तो मेरे ख्याल से आवश्यकता इस बात की है कि हम हैवी इंडस्ट्री तो लगाएँ, लेकिन साथ-साथ हमारा ध्यान छोटी इंडस्ट्री की तरफ होना चाहिए, विशेष तौर से rajasthan में, जो कि कॉटेज इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ क्षेत्र है। मैं हमेशा बोलता हूँ कि दो हज़ार करोड़ की एक इंडस्ट्री लाने की जगह आप एक हज़ार इंडस्ट्री दो दो करोड़ रुपए की लेके आएँ तो दो हज़ार इंडस्ट्री लगती हैं, और दो हज़ार जब या एक हज़ार इंडस्ट्री लगती हैं, अगर एक में पच्चीस पचास लोगों को भी एम्प्लॉयमेंट मिलता है तो पचास हज़ार लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलता है। दो हज़ार करोड़ की इंडस्ट्री कभी पाँच सात सौ हज़ार से ज़्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट नहीं दे सकती। तो मेरे ख्याल से ये सरकार की प्राथमिकता होनी चाहिए, चाहे वो केंद्र सरकार हो चाहे वो राज्य सरकार हो।
भारत जो है वो विश्व का सबसे बड़ा डेमोक्रेटिक कंट्री है सर, और केंद्र और राज्य सरकार ने बहुत सारे प्रोत्साहन स्कीम्स दे रखी है MSME को। क्या आपको लगता है वो स्कीम सफिशिएंट है सर?
कागजों में तो बहुत अच्छी लगती हैं, बजट की घोषणा भी हो जाती है, लेकिन अगर आप MSME इंडस्ट्री के अंदर हो, आपको कोई मशीन आपसे इंपोर्ट करनी है बाहर से, तो पच्चीस तीस लाख रुपए का भी अगर आप किसी बैंक के पास लोन लेने के लिए जाओ तो कहता है कोलेट्रल दो, जो कि बिल्कुल गलत है। सरकार की तरफ से ये प्रोटेक्शन है MSME इंडस्ट्री को कि आप अपने उद्योग को बढ़ावा देने के लिए, अगर आपकी इंडस्ट्री है पच्चीस पचास सौ करोड़ रुपए का काम करती है, तो अगर पच्चीस पचास लाख रुपए का अगर आप लोन लेते हो तो बैंक को उसे फ़ायदा पहुंचाना चाहिए, सहायता देनी चाहिए, उससे अपग्रेडेशन होगा बिजनेस का। इसके अलावा मेरे ख्याल से सालों पहले मशीनें लिखी गई थी किन किन मशीनों के ऊपर आपको सहयोग राशि मिल सकती है, वो समय बदल गया, रोज़ नई टेक्नोलॉजी आती है। अगर जवाहरात इंडस्ट्री से लें तो कास्टिंग की मशीन जो लिखी हुई थी उससे आज बहुत बदल चुकी, प्लेटिंग की मशीनें जो थी तो बहुत बदल चुकी। वो कहते हैं साहब इनका नाम हमारी लिस्ट के अंदर नहीं है और इस बारे में ज़्यादा अवेयरनेस भी नहीं है। MSME का जो डिपार्टमेंट है जो चाहता है कि उद्योग धंधे इस प्रदेश में और इस देश के अंदर बढ़ें, उनको हर इंडस्ट्रियलिस्ट के पास जाना चाहिए, उनके यहाँ इस विषय में जागरूकता होनी चाहिए, सेमिनार होनी चाहिए। ट्रेड बॉडीज़ का भी बहुत बड़ा रोल है। मुझे तो बहुत बड़ी खुशी है कि आपका जो ऑर्गेनाइजेशन है इतनी महत्वपूर्ण चर्चा लेके आया है। मेरे ख्याल से ये विचारोत्तेजक जो बातचीत है इसका फ़ायदा पहुंचेगा, सब जगह ये बात पहुंचेगी। निश्चित रूप से इसको मजबूत करने की आवश्यकता है। दूसरा, प्रधानमंत्री बड़ा इंटरेस्ट लेते हैं कि मेक इन इंडिया बने। जब आपने मेक इन इंडिया में अट्ठारह शुरू में जो सब्जेक्ट रखे उनमें बहुत महत्वपूर्ण सब्जेक्ट ऐसे रह गए जिनको आपने उसमें कवर नहीं करा, जिसमें आपने प्राथमिकता नहीं दी। जवाहरात इंडस्ट्री उसमें प्राथमिकता नहीं दी गई है, जो कि सबसे बड़ा एक्सपोर्ट अर्निंग करने वाला एक क्षेत्र है, रोजगार देने वाला क्षेत्र है। तो मेरे ख्याल से जब भी इस तरीके की स्कीम्स बने उसके अंदर इंडस्ट्री से भी डायलॉग होना चाहिए, उसके बाद में निर्णय लिया जाना चाहिए और उनको थर्स्ट एरिया बना के उसके ऊपर काम करने की आवश्यकता है।
अगर सर हम लोग rajasthan goverment की बात करें तो हाल ही में rajasthan goverment ने जून के महीने में ही एक स्कीम लॉन्च करी MSME के लिए, जिसमें अगले तीन वर्ष तक कोई रजिस्ट्रेशन, कोई फॉर्मेलिटी नहीं है और केवल MSME एक्नॉलेजमेंट के बेसिस पे इंडस्ट्री काम कर सकती है। तो rajasthan ने पहली बार इस तरह की पहल शायद करी है, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे सर?
मेरे ख्याल से ये देश में एक क्रांतिकारी कदम है।
जैसे right to information Ashok Gehlot ji ने rajasthan में शुरू करा था, वो पूरे देश के अंदर मिसाल बना। उसी तरीके से राहुल गांधी जी ने घोषणा करी थी चुनाव से पहले कि हम इस तरीके की स्कीम लेके आएंगे। अशोक गहलोत जी की जब सरकार बनी rajasthan में, उन्होंने बिना समय बर्बाद किए तुरंत ये स्कीम लागू करी है कि तीन वर्ष के आपको छूट है, आपको नॉर्म्स मालूम है क्या करना है। ये तो नहीं है कि आप अपने घर में इंडस्ट्री लगा के बैठ जाओगे, आप अपने एरिया में इंडस्ट्री लगाओ, आपको किसी विभाग के चक्कर लगाने नहीं पड़ेंगे और ना आपके पास कोई चेक करने के लिए आएगा। तीन साल बाद आपके अकाउंट्स देखे जाएंगे, आपने सही से काम करा है कि नहीं करा। मेरे ख्याल से स्टार्टअप के लिए इससे बढ़िया स्कीम पूरे देश में नहीं है। ये एक मिसाल बनेगी और दूसरे प्रदेशों को भी इसकी अनुपालना करनी चाहिए, इससे प्रोत्साहन लेना चाहिए, इंस्पिरेशन लेनी चाहिए और अपने लागू करनी चाहिए।
बिल्कुल ठीक है सर। एक चीज़ आपसे और हाईलाइट करना चाहूँगा सर कि लोग कहते हैं नोटबंदी और जीएसटी की बात से इंडस्ट्रीज़ को काफ़ी तकलीफ़ें आई हैं। अगर हम बात करें MSME के स्पेशल तौर से, पर आंकड़े कुछ और कहते हैं। आंकड़े कहते हैं कि जो पंद्रह सोलह में एक्सपोर्ट था MSME का कंट्रीब्यूशन था, वो सोलह सत्रह फाइनेंशियल ईयर में और ज़्यादा बढ़ गया है। तो आपका क्या व्यक्तिगत राय है इस बारे में सर?
देखिए, देश जो है लगभग डबल डिजिट के अंदर ग्रोथ कर रहा था। दो हज़ार चार पाँच से लेके दो हज़ार बारह तेरह तक हमने देखा है कि विश्व की सबसे तेज़ी से बढ़ती हुई इकोनॉमी भारत थी। हमने नोटबंदी जो लेके आए उसके संग मेरे ख्याल से जो होमवर्क होना चाहिए था वो पूरा नहीं हुआ और उसकी वजह से ट्रेड इंडस्ट्री को, आम आदमी को बड़ी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा। एक अनावश्यक रूप से ऐसी कठिनाइयाँ आ गई और दो तीन महीने तक हर कोई बिजनेस स्टैंड स्टिल हो गया। तो मेरे ख्याल से तीन महीने को इकोनॉमी को अगर आप स्थिर कर दोगे तो आपके डेवलपमेंट पर उसका असर पड़ेगा। उसके बाद फिर जीएसटी आ गया और जीएसटी का उद्देश्य सोच बहुत अच्छी है, लेकिन व्यापारी बहुत समय तक समझ नहीं पाए उसको किस तरीके से लागू करना है। जीएसटी की जो रेकें थी वो तर्कसंगत नहीं थी, बाद में सरकार को सुधार करना पड़ा, कई चीज़ों में रेकें कम करनी पड़ी। सबसे जो अपर लिमिट जो अट्ठारह परसेंट की सोची गई थी लेकिन उसको बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया और बहुत सारी चीज़ें जैसे पेट्रोल, डीजल, अल्कोहल को जीएसटी से बाहर रखा गया। तो सब कुछ इस तरीके से हुआ पिछले तीन चार पाँच वर्षों के अंदर कि अपनी रफ्तार कम हो गई। प्रधानमंत्री जी की सोच बहुत अच्छी है कि हम विश्व की बहुत बड़ी अर्थव्यवस्था बने, पाँच ट्रिलियन की इकोनॉमी बने, लेकिन उसके लिए जीडीपी ग्रोथ आपकी आठ परसेंट नौ परसेंट की होनी चाहिए, आपकी एक्सपोर्ट की जो ग्रोथ है वो बारह तेरह चौदह परसेंट की होनी चाहिए।
जी
उसके मुकाबले कहाँ ग्रोथ है?
जी
अगर आप वो ग्रोथ नहीं पाओगे, और बहुत सारे सेक्टर में तो नेगेटिव ग्रोथ है पिछले तीन साल के अंदर। मैं नहीं मानता कि सोलह सत्रह के बाद भी ग्रोथ बढ़ी है, बहुत सारे सेक्टर है जिनके अंदर नेगेटिव ग्रोथ हुई है। इन पर सोचने की आवश्यकता है।
हिंदुस्तान के पास एक बहुत अच्छा मौका है अभी, क्योंकि जिस तरीके की ट्रेड वॉर अमेरिका और चाइना के बीच में चल रही है, तो इस वक्त हिंदुस्तान के एक्सपोर्टर्स के लिए, हिंदुस्तान की सरकार के लिए एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी है। बहुत सारी कंपनीज अब चाइना की जगह हिंदुस्तान से काम करना चाहती हैं। अगर हम निर्यात को बढ़ावा देंगे, क्योंकि मैं फूरे का अध्यक्ष हूँ, मेरा हमेशा सोचना यह है कि अगर आप निर्यात को बढ़ावा देते हैं तो उससे ना केवल रोजगार बढ़ता है, बल्कि देश के लिए आवश्यक फॉरेन करेंसी को हम लोग अर्न करते हैं। उससे हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है वो सुधरता है, क्योंकि आज भी हमको बहुत सारा तेल आयात करना पड़ता है, हमको सामरिक हथियार आयात करने पड़ते हैं, बड़े-बड़े एयरक्राफ्ट्स आयात करने पड़ते हैं। तो हमको निर्यात अगर हम नहीं बढ़ाएंगे तो बैलेंस ऑफ पेमेंट कैसे होएगा? तो मेरे ख्याल से एक्सपोर्ट एक प्राथमिकता होनी चाहिए सरकार की, ऐसी नीतियाँ बननी चाहिए जिसकी वजह से एक्सपोर्टर को तकलीफ ना हो, कानून सिंपल हो, साधारण हो। जो विश्व में दूसरी इकोनॉमी है, जो हमारे पड़ोसी देश हैं, उनके मुकाबले हम कॉम्पिटिटिव होने चाहिए। जैसे जयपुर एक बहुत बड़ा सेंटर है ज्वेलरी इंडस्ट्री का, यहाँ से सिल्वर और गोल्ड ज्वेलरी बहुत एक्सपोर्ट होती है। इंडस्ट्री की डिमांड थी कि 10% जो हमारे यहाँ ड्यूटी है गोल्ड के इंपोर्ट के ऊपर, सिल्वर के इंपोर्ट पे, उसको घटा के 4% करी जाए। सरकार ने बढ़ा के उसको ढाई परसेंट का ज़्यादा बढ़ा दी, साढ़े बारह परसेंट कर दी। तो हम कैसे थाईलैंड से, चाइना से, हांगकांग से, ताइवान से, कोरिया से कैसे मुकाबला करेंगे? तो मेरे ख्याल से तर्कसंगत अगर नीति बनाई जाए तो निश्चित रूप से ये देश बहुत तेज़ी से प्रगति कर सकता है, क्योंकि यहाँ के युवा और यहाँ के एंटरप्रेन्योर में बहुत जज्बा है, काम करने की इच्छा शक्ति है। बहुत पढ़े लोग लिखे लोग हैं, 40 वर्ष से कम उम्र के सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे युवा किसी देश में तो हिंदुस्तान के अंदर हैं। 21वीं शताब्दी हिंदुस्तान की शताब्दी बन सकती है अगर सरकार और व्यापारी दोनों मिलके इस देश की इकोनॉमी को बढ़ाने के लिए काम करें।
अगर rajasthan की हम लोग बात करें सर, तो rajasthan में क्या एक्सपोर्ट के मेन प्रोडक्ट्स हैं जो rajasthan से बहुत आया जिसमें एक्सपोर्ट आगे जाता है, और वर्तमान में क्या उनकी स्थिति है और आगे सर क्या भविष्य आप देखते हैं इसके लिए?
देखिए, rajasthan एक लैंड लॉक्ड स्टेट है, हमारे बंदरगाह नहीं है, लेकिन तब भी हमारा क्योंकि कुटीर उद्योग बहुत स्ट्रॉन्ग है, हैंडीक्राफ्ट्स है, ज्वेलरी है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, कारपेट बनते हैं, उनका बहुत अच्छा उद्योग है। तो जो परंपरागत उद्योग हैं उनको कैसे बढ़ाया जाए, उनका स्किल डेवलपमेंट कैसे हो, जो कारीगर हैं उनको ट्रेनिंग कैसे मिले, नए डिज़ाइंस कैसे आएँ, उनको बायर सेलर्स की मीटिंग कैसे हो, उनको अच्छा फाइनेंस कैसे मिले, एक तो उस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। उसके अलावा एग्रीकल्चर प्रोडक्ट भी बहुत rajasthan से एक्सपोर्ट होने लगे हैं, जैसे मसाले हैं, ग्वार गम है, बहुत बड़ी क्वांटिटी में होता है, अब तो इंडस्ट्री भी बहुत सारी लग रही है, लेकिन सबके अपने अपने चैलेंजेस हैं। और इस बात को समझते हुए rajasthan सरकार ने एक पहल करी है, वो rajasthan एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल का निर्माण कर रहे हैं और इसकी कई मीटिंग हो चुकी, मैं भी उसके अंदर बड़ा एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहा हूँ और मुझे उम्मीद है कि शीघ्र ही rajasthan सरकार के द्वारा बनी हुई एक rajasthan export promotion council Rajasthan बन जाएगी, जो rajasthan से होने वाले हर किस्म के निर्यात को ध्यान देगी, उनकी समस्याओं के बारे में समझेगी, उनको अंतर्राष्ट्रीय बाजार कैसे मिले इसके बारे में भाग लेगी, कैसे हम अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनियों में जाएं, कैसे rajasthan को आगे बढ़ाएं और rajasthan कैसे उद्योग का एक सेंटर बने, निर्यात का सेंटर बने, उसके विषय में काम करेगी। मुझे भविष्य बहुत उज्जवल नजर आता है।
हम लोग अगर rajasthan की बात करें, जीएसटी आने के बाद बात करें सर, तो रिप्स 2014 जो rajasthan goverment की स्कीम थी उसमें जीएसटी आने के बाद नया नोटिफिकेशन आया जिसमें जितना इन्वेस्टमेंट है उस साइज का 50% जीएसटी तक सरकार ने वापस रिफंड के प्रावधान उसमें किए हैं, जो क्वार्टरली बेसिस पे आपका रिप्स स्कीम के अंदर रिफंड मिल जाता है। इनिशियली सरकार ने उसको 50% किया था, सरकार बदल गई है राज्य में और उद्योग की डिमांड है कि उसको 100% आप जीएसटी रिफंड किया जाए। इस बारे में आपकी क्या राय है सर?
देखिए, क्या है कि समय समय पे इंडस्ट्री से उम्मीद की जाती है कि सरकार कई किस्म के टैक्सेस उनको कम कर दे, रिफंड कर दे, लेकिन आपको मालूम है कि फिर इकोनॉमी चलेगी कैसे, सरकार का सिस्टम कैसे चलेगा। मैं एक बात बता सकता हूँ कि जो वर्तमान में rajasthan की सरकार है वो बहुत ही संवेदनशील सरकार है। कल भी बहुत सारे मिल वाले लोग मुख्यमंत्री जी से मिले थे, उन्होंने कहा कि जो जो पावर पे, जो कैप्टिव पावर के ऊपर आपने एक परसेंट शुल्क लगाया है, सौ रुपये शुल्क लगाया लगाया है, उसको कम करा जाए, तो उन्होंने इसको सिक्सटी परसेंट कर दिया। तो निश्चित रूप से ये सरकार संवेदनशील है, जो भी उचित डिमांड होगी उसके ऊपर ध्यान देगी। मैं एक बात पक्की बताना चाहता हूँ कि राज्य सरकार चाहती है कि स्टार्टअप्स को हम विशेष रूप से प्रोत्साहन दें। उनके MSME स्कीम देखिए, एक स्टार्टअप काउंसिल दोबारा पुनर्गठन करने की बातचीत चल रही है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में rajasthan बहुत काम हो सकता है, एजुकेशन में बहुत काम हो सकता है, सर्विस इंडस्ट्री में बहुत काम हो सकता है। ये हमारी बहुत बुनियादी चीज़ें हैं जिनके बारे में सोचने की आवश्यकता है। सोलर एनर्जी का जो जो फील्ड है उसे बहुत काम हो सकता है, उसके बारे में भी alternative way of producing energy के बारे में सरकार बहुत चीज़ सोच रही है। तो मुझे निश्चित रूप से विश्वास है कि कोई भी कमियां हैं उनको दूर करा जाएगा। अभी पहले वैट के बहुत लंबे समय से केसेस चल रहे थे, उनके लिए भी सरकार ने एक तरह से एमनेस्टी स्कीम निकाली है, लोगों को समय दिया है, जल्दी से जल्दी उनको पूरा करें तो पुरानी चीज़ों को ख़त्म करा जाए और एक प्रोग्रेस की तरफ बढ़े।
बिल्कुल ठीक बात है सर। अ, सरकार काम कर रही है, प्रोग्रेस की तरफ आगे लेकर आ रही है rajasthan को और देश को, और सोचते हैं कि MSME सेक्टर भी इस तरह से ग्रोथ करेगा। एक लास्ट क्वेश्चन सर मैं आपसे लेना चाहूँगा कि, अ, जो जीएसटी की बात करें, जीएसटी पर्टिकुलर MSME सेक्टर पे जो एक्सपोर्टर्स हैं उनको जीएसटी रिफंड क्लेम करना पड़ता है, तो कई बार रिफंड आने में डिले हो जाता है, वर्किंग कैपिटल कहीं ना कहीं ब्लॉक हो जाती है, उसके बारे में सर आप क्या कहना चाहेंगे?
ये बहुत बड़ी समस्या है। जब जीएसटी लागू हुआ था उससे पहले बहुत सारी चीज़ों के ऊपर हम लोगों ने क्योंकि, अ, टैक्स देते रहे हैं और ऐसी बहुत सारी इंडस्ट्री हैं जिसमें 3% या 5% ही जीएसटी आप चार्ज कर सकते हो अपने प्रोडक्ट के ऊपर, लेकिन जब आप सर्विसेज यूज़ करते हो उन पर आपको 18% टैक्स देना पड़ता है जीएसटी।
जी। जी। इनएडवर्टेंट ड्यूटी स्ट्रक्चर है, उसकी वजह से आपका जीएसटी एक्यूमुलेट हो जाता है, जिसका आपको रिफंड क्लेम करना पड़ता
और कई लोगों के पास बड़ी मात्रा में, किसी के पास 1 करोड़, किसी के पास 2 करोड़, किसी के पास 5 करोड़ एक्यूमुलेट करा हुआ है और उसको एडजस्ट करने में टाइम मिल रहा है।
है। जी।
जबकि दुनिया भर के अंदर तरीका ये है कि आपका अनयूटिलाइज जीएसटी अगर स-, पड़ा हुआ है, 3 महीने के अंदर रिफंड हो जाता है।
जी।
आप यूके में जाके देखो, यूरोप में जाके देखो, अगर आप कोई चीज़ इंपोर्ट करते हो, आपने अगर 1 लाख रुपए की चीज़ इंपोर्ट करी, उस पर आपने 17% वैट दिया या जीएसटी दिया, तो आपने 17,000 रुपये जमा कराए।
जी।
लेकिन 3 महीने की अगर आपकी सेल 10,000 का ही वैट इकट्ठा हुआ है तो आपको 10,000 तो वो एडजस्ट हो जाएगा और 7,000 आपको आपके खाते में दोबारा आ जाएगा।
जी।
तो इस तरीके की कोई सिंपल सिस्टम करना चाहिए। इतना अक्यूमुलेटेड हमारा दिया हुआ टैक्स भरा नहीं रहे, उससे क्या है, अ, क्रंच आ जाता है इकोनॉमी के अंदर, अ, जो, जो रोटेशन होता है वो रुक जाता है और बहुत सारा पैसा अटक जाता है इन सब चीज़ों के अंदर जो कि वास्तविक प्रोडक्ट की चीज़ों में लगना चाहिए।
जी।
तो इसका कोई नया मैकेनिज्म निकालने की आवश्यकता है।
सर, और MSME को जो बेनिफिट्स सरकार की तरफ से मिल रहे हैं, क्या वास्तव में वो मिल पा रहे हैं सर? और अगर कहीं ना कहीं गुंजाइश है कि अच्छे से मिले तो उसके लिए क्या राय है सर आप?
मेरे ख्याल से आपकी जैसी फोरम है वो मेरे ख्याल से वॉच डॉग का काम कर सकती है और इंडस्ट्री की आवाज़ को उठा सकती है।
सर।
बहुत विभिन्न किस्म की समस्याएँ हैं अलग-अलग क्षेत्र के अंदर। अ, हर क्षेत्र का अपना एक अलग काम करने का तरीका होता है, चाहे वो टेक्सटाइल का हो, चाहे वो कारपेट का हो, चाहे वो ज्वेलरी का हो, चाहे वो हैंडीक्राफ्ट का हो, चाहे इंजीनियरिंग का हो। आपको हर सेक्टर के लोगों से बातचीत करनी चाहिए, उनकी समस्याओं को संकलित करना चाहिए, उसके ऊपर सेमिनार करनी चाहिए जिसके अंदर राज्य सरकार के, केंद्र सरकार के प्रमुख लोग उपस्थित हों, न केवल मंत्री बल्कि वो अधिकारी उपस्थित हों, पॉलिसी मेकर्स उपस्थित हों, उनके सामने समस्या रखी जाए, और खाली समस्या रखने से काम नहीं होगा, समाधान भी सामने होना चाहिए कि आप सरकार को बता सकें कि अगर आपका एक हज़ार रुपये का रेवेन्यू का लॉस हो रहा है, एक हज़ार रुपये आप ज़्यादा कमाएंगे, लेकिन सिस्टम बनाओ।
जी।
जैसे टूरिज़्म एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, अगर आप टूरिज़्म के ऊपर टैक्स कम कर दें, होटल के ऊपर टैक्स कम कर दें, खाने पीने पे टैक्स कम कर दें, तो टूरिस्ट ज़्यादा आएगा। जब टूरिस्ट यहाँ पे आएगा तो और भी सुविधाएं लेगा, वो टैक्सी भी देगा, वो कपड़े भी खरीदने जाएगा, वो बाज़ार से शॉपिंग भी करेगा।
जी।
तो अल्टीमेटली आपके पास ज़्यादा टैक्स आएगा दूसरे तरीके से। तो आपको सोचना चाहिए कि कैसे हमारी जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं उनको कैसे बढ़ाया जाए, उनका कैसे विकास हो। निश्चित रूप से आपके पास ज़्यादा रेवेन्यू आएगा, क्योंकि अगर इकोनॉमी चलनी चाहिए। आज की तारीख में क्या है, बड़ी sluggish economy हो गई है। जिस भी व्यापारी से पूछो कहता है सेल नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक वाला बोलता है मेरे पास सेल नहीं है, कोई कहता है डिस्काउंट है, कपड़े की दुकानें बंद हो रही हैं, बड़े बड़े लग्जरी गुड्स तो काम करते थे उनकी दुकानें बंद हो रही हैं। तो ऐसी sluggish economy से हमको एक vibrant economy की आवश्यकता है। और जब vibrant economy होगी तो चाहे वो डायरेक्ट टैक्सेस हों चाहे इनडायरेक्ट टैक्सेस हों, दोनों के अंदर सरकार के पास इजाफा होएगा और देश भी तेज़ी से आगे प्रगति कर सकेगा।
राजीव जी का कहना है कि MSME को लेकर, व्यापार को लेकर सरकार बहुत सारी स्कीम लेकर आ चुकी है, स्कीम इम्प्लीमेंट भी हो रही है और जहां तकलीफ़ें हैं, जहां प्रयास होने चाहिए वहां और प्रयास की आवश्यकता है और आवश्यकता है धरातल पर आकर कार्य किया जाए और स्कीम का वास्तविक लाभ लाभार्थियों को दी-, दिया जाए, जिससे पूरे, अ, देश की, अ, जीडीपी में तीस परसेंट से ज़्यादा योगदान देने वाला, देश के इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में पैंतालीस परसेंट से ज़्यादा कंट्रीब्यूट करने वाला और देश के एक्सपोर्ट्स में चालीस परसेंट से ज़्यादा योगदान देने वाला MSME सेक्टर विकसित हो, आगे बढ़े, न केवल rajasthan की, पूरे देश की तरक्की हो। धन्यवाद राजीव जी, आप जुड़े हमारे साथ आज CityLIVE बिजनेस डायलॉग में और आपने चर्चा करी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह हम लोग आपके साथ नेक्स्ट बहुत जल्दी नया डायलॉग लेकर आएंगे CityLIVE में। बने रहिए हमारे साथ। सी अभिषेक शर्मा, धन्यवाद।